करनाटक विधान्सवा चुनाव से ठीक पहले दलितों पर सियासा जारी है बीते एक सब्धा के भीतर पार्टी के चार सांसद एक एक कर प्रधान मंत्री को दलितों के मुद्धे पर पत्र लिख चुके हैं यही नहीं, बाद में इन सांसदों ने अपने पत्रों को सर्वजनिक भी कर दिया ये सिलसिला आगे ना बड़े, इसी वज़े से पार्टी सभी दलित सांसदों के लिए अलग से बैठा करने की योजना पर काम कर रही है पार्टी को लग रहा है कि इस तरह के पत्र लिखने के सिलसिले को अगर नहीं रोका गया तो इसका अस्तर करनाटक विधान सभा चिनाव पर नजहरा सकता है करनाटक में दलित वोटरों का आंकड़ा लगभग 19 फीजदी के आसपास है ऐसे में पार्टी नहीं चाती कि बिहार की गलती फिर से दोहराई जाए इसी वज़े से अब पार्टी ने इस एजेंटर पर तेजी से काम करना शुरू कर दिया है इसी सिलसिले में पार्टी अध्यक्ष अमिशाह ने महा सचेब भूपेंदर यादब और अन्य नेताओं के साथ एक बैठक भी की इस बैठक में रणीती बनाई गई कि लगातार किसी ना किसी शिकायत को लेकर प्रधान मंत्री को पत्र लिखने वाले सांसदों समय अन्य सभी दलिश सांसदों को एक साथ बुलाए जाए और उनसे पाकचीत कर उनकी नाराज़गी को दूप किया जाए बीडेपी के लोकसभा और राजसभा में बड़ी संख्या में अनुसूचित जाती और जनजाती के सांसद है हाला कि प्रधान मंत्री को पत्र लिखने वाले चारोही सांसद दूसरी पार्टियों से आए लेकिन इसके बावजू पार्टि को लगता है कि अगर इन सांसदों को नहीं मनाय जाता तो इसका विपक्षी पार्टिया फादा भी उठाएंगी दलितों के आरक्षन को लेकर बीटेपी लगातार अपनी सफाई भी दे रही है अभी अभी एक जूट का पुलिंदा फैलाना चालू किया देविंडर जी ने बात करी राहुल बाबा कहते हैं STSC Act को डिमोलिस कर दिया कोई STSC Act को डिमोलिस नहीं किया बिजर्वेशन हटा देंगे राहुल जी, पवार साब, कान खोर कर सुन लो भारतिय जन्ता पार्टी कभी रिजर्वेशन को हटाने वाली नहीं है इतना नहीं आप हटाना चाहोगे तो आपको भारतिय जन्ता पार्टी हटाने भी नहीं देगी एक कमिट्मेंट भारतिय जन्ता पार्टी का है रेजर्वेशन के मामले को लेकर खुद बीजेपी बार बार सफाई दे रही है और अब पार्टी के नेताओं से भी कहा गया है कि वो दलितों के गाउं में जाकर दो रात जरूर बिताएं जिसे दलितों के रेजर्वेशन पर विपक्ष के गलत परचार का जवाब दिया जा सके ये सन्योग ही है कि जिन चार दलित सांसदों ने प्रधान मंत्री को पत्र लिखा उनमें से अधिकांश दूसरी पार्टीों से आये हुएं इसी तरह से कुछ और दलित सांसद भी ऐसे हो सकते हैं जिनें अगले चुनावे टिकट कटने का खत्रा हूँ ऐसे में वो लोग भी इसी तरह फत्र लिखकर उन्हें सारवजनी कर सकते हैं लेकिन पार्टी नहीं चाहती कि ये मामला आगे बढ़े और वे पाक्ष इसका फाइदा उता है ब्यूर रिपोर्ट एपियंट